हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए मैदा और सूजी से बनने वाली बहुत ही टेस्टी puaa ki recipe, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए देख लेते हैं हमें इसे कैसे बनाना है। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो कप मैदा, एक कप सूजी, एक कप चीनी। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब हम थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। इसमें हमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर हम इसे दूध से बना करके तैयार करेंगे तो हमारे पुए जो है एकदम सॉफ्ट और फूले-फूले बन के तैयार होंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारा बैटर जो है थोड़ा थिक है, इसमें हम दो तीन चम्मच पानी डाल के इसको थोड़ा पतला कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा बैटर जो है एकदम तैयार है। अब हम इसे आधा घंटा रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। आधा घंटा हो चुका है। अब एक चम्मच से आप चेक कर लें कहीं हमारा बैटर गाढ़ा तो नहीं हो गया है। तो देखिए यहाँ पे हमारा बैटर जो है एकदम अच्छे से तैयार है। अगर आपको बैटर थिक लगता है तो आप एक दो चम्मच दूध डाल के इसको थोड़ा सा पतला कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ किशमिश, इसको भी हम इसी में अच्छे से मिला लेंगे। अब चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पे मैंने ऑयल गरम करने के लिए रखा है। ऑयल गरम हो चुका है। मैं यहाँ पे करछी की मदद से बैटर को डाल रही हूँ। इसी तरीके से आपको बैटर डालना है और इसको कुछ भी नहीं करना है। ये थोड़ी देर में देखिएगा अच्छे से अपने आप ही फूल जाएगा। तो देखिए हमारा पुआ कितने अच्छे से फूल रहा है। अगर आप भी दूध से इसको बनाएंगे तो इसी तरीके से अच्छे से फूल जाएगा ये। इसे हमें इसी तरीके से घुमाते हुए तल लेना है जब तक हमारा पुआ नीचे की तरफ से गोल्डन ना हो जाए। देखिए यहाँ पे नीचे की तरफ गोल्डन हो चुका है, इसको हम पलट लेंगे और इसको अच्छे से पकने देंगे। गैस का फ्लेम आपको लो टू मीडियम ही रखनी है। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो पुआ है एकदम अच्छे से पक चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है। इसी तरीके से हम बाकी सारे पुओं को भी तल करके तैयार कर लेंगे। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारा पुआ जो है वो फूलता नहीं है, तो उसको ऐसे ही धीरे-धीरे आप इसे प्रेस करेंगे ना ऊपर से तो ये अच्छे से फूल जाएगा। तो जैसे ही नीचे की तरफ से पुआ गोल्डन हो जाए वैसे हम इसे पलट लेंगे। तो पुआ इस तरीके से बनाने से जो है ना बाहर से एकदम क्रिस्पी होता है और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम रहता है। पुआ की इस रेसिपी को आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
तो यहाँ पे हमारा पुआ जो है बन करके तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, जिससे मेरी आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी।